तो दोस्तों, राजस्थान में मुख्यमंत्री आयुष्मान आरोग्य योजना की रजिस्ट्रेशन की प्रोसेस है वो शुरू हो चुकी है। अब इस योजना के तहत आम जनता का 25 लाख रुपए तक का फ्री में इलाज किया जाएगा। जी हां, इस वीडियो में आपको मुख्यमंत्री आयुष्मान आरोग्य योजना की रजिस्ट्रेशन प्रोसेस बताऊंगा और इस योजना के जो भी डाउट्स हैं उन डाउट्स को भी क्लियर करूंगा, क्योंकि कई साथियों का यह कहना कि चिरंजीवी योजना बंद हो गई, बंद हो गई, अब लाभ नहीं मिलेगा वगैरह वगैरह। तो ये वीडियो देखने के बाद इस योजना को लेके आपके दिमाग में कोई भी सवाल है वो इधर उधर है वो नहीं घूमेंगे। नमस्कार साथियों, मैं हूं आपका अपना साथी RAJ GURU JI. तो दोस्तों, जैसा कि आप सभी को पता है कि अपने राजस्थान में बीजेपी की सरकार आते ही चिरंजीवी स्वास्थ्य योजना को बंद कर दिया गया था। हालांकि यह बंद नहीं हुई थी, लेकिन अपन आम बोलचाल की भाषा में कह सकते हैं कि इसको बंद कर दिया गया था। आज भी चिरंजीवी स्वास्थ्य बीमा योजना है वो अपने राजस्थान में लागू है, बस फर्क इतना है कि इसका नाम बदल दिया बीजेपी सरकार ने और नाम बदल के कर दिया मुख्यमंत्री आयुष्मान आरोग्य योजना। अब चिरंजीवी योजना के तहत जो भी लाभ पहले मिला करते थे, अब से आगे अपने राजस्थान में इस नई वाली योजना से मिलेंगे। दोस्तों, आपको यहां पे बताना चाहूंगा, अगर अपना आयुष्मान कार्ड की बात करें तो ऑल ओवर इंडिया में आयुष्मान कार्ड के तहत 5 लाख तक का फ्री में इलाज होता है और उसके बाद यहां पे थोड़े दिन पहले ही सेंट्रल गवर्नमेंट ने इसकी राशि बढ़ा के 10 लाख की थी। अगर अपन राजस्थान की बात करें तो अपने राजस्थान के मुख्यमंत्री श्रीमान भजनलाल शर्मा जी ने यह घोषणा की थी कि राजस्थान में जो चिरंजीवी स्वास्थ्य बीमा योजना के तहत जो लाभ आम जनता को मिल रहे थे, सेम के सेम वही है वो मिलेंगे, उन योजना को है या उस योजना को बंद है वो नहीं किया जाएगा। तो ऐसे में चिरंजीवी योजना के तहत राजस्थान में 25 लाख तक का फ्री में है वो इलाज मिल रहा था आम जनता को, तो वो 25 लाख का इलाज है अब भी वो चालू है आयुष्मान योजना के तहत। तो इस बात को है आप क्लियर कर लीजिएगा और इधर उधर की बातों में आप कतई विश्वास मत कीजिएगा। हां, इतना जरूर हो सकता है कि इस काम में थोड़ी सी देरी हो सकती है। यहां पे आपको बताना चाहूंगा, देखने और सुनने में यह आया कि चिरंजीवी योजना के तहत अभी जो हॉस्पिटल वाले वो इलाज नहीं कर रहे हैं, भैया वो नहीं करेंगे, क्योंकि यहां पे समस्या ये बनी हुई है कि उनको बजट कौन देगा, क्योंकि पिछली योजना के कांग्रेस सरकार के द्वारा यहां पे जो भी इलाज करवाए गए थे अभी तक वो पिछला बजट ही हॉस्पिटल वालों को नहीं मिला है। तो ऐसे में उन्होंने अपने लेवल पे वो कर दिया, हालांकि गवर्नमेंट ने इसको बंद नहीं किया। अब आपको यहां पे बताना चाहूंगा, अपनी ये जो मुख्यमंत्री आयुष्मान आरोग्य योजना है इसमें एक निश्चित हॉस्पिटल में है आपका फ्री में इलाज होने वाला है। अब उन हॉस्पिटल की यहां पे लिस्ट है संबंधित विभाग के द्वारा जारी की गई है, सभी हॉस्पिटल हैं इसके लिए मान्य नहीं किए।
तो ऐसे में आपको बताना चाहूंगा, यहां पे देखिए फिलहाल यदि आप अपने sso id को ओपन करोगे तो यहां पे आपको आयुष्मान योजना के दो लिंक है वो दिखाई देंगे, एक तो न्यू का है और एक बेसिक का है। अगर आप बेसिक वाले पे क्लिक करोगे तो आप यहां पे अपना स्टेटस देख सकते हो। यदि आप अपना यहां पे जन आधार नंबर डालोगे, अगर आप इस योजना के लिए पात्र हो तो आपका नाम है यहां पे वो दिखाई देगा। अगर आप इस योजना से जुड़े नहीं हो तो यहां पे नो रिकॉर्ड फाउंड आपको बता देगा या नो डेटा फाउंड का मैसेज आपके सामने आ जाएगा। अब यहां पे देखिए खास जानकारी यह है कि कुछ का यह कहना कि ठीक है कि हमारा नाम तो यहां पे आ रखा है, लेकिन जिनका नाम नहीं आ रहा वो क्या करें। तो साथियों आपको बताना चाहूंगा, देखिए चिरंजीवी योजना के तहत भी अपने राजस्थान में जो लोग खाद्य सुरक्षा में जुड़े हुए थे तो उनका तो यहाँ पे देखिए ऑटोमेटिक रजिस्ट्रेशन हो गया, उनको किसी प्रकार के कोई शुल्क देने की आवश्यकता नहीं थी, ऑटोमेटिक उनका कार्ड बन गया। लेकिन कुछ ऐसे परिवार थे जो खाद्य सुरक्षा में नहीं जुड़े हुए थे तो उनको यहाँ पे चिरंजीवी योजना के तहत आठ सौ पचास रुपए का सालाना प्रीमियम देकर या शुल्क देकर है इस योजना का वो लाभ उठा रहे थे। लेकिन पिछले कुछ दिनों में ये देखने में आ रहा था पोर्टल पे है ये प्रीमियम भी बंद कर दिया। हालांकि जिन्होंने पहले यहाँ पे है आठ सौ पचास का प्रीमियम दिया है, अभी तक तकरीबन जहां तक मुझे ध्यान है मई तक है ये काम करने वाला है। अब यहां पे देखिए आरोग्य जो योजना है मुख्यमंत्री वाली जो नई योजना की है, इसके तहत भी अब आप आठ सौ पचास रुपए का प्रीमियम देके है पच्चीस लाख तक का फ्री में इलाज करवा सकते हैं। अब आपको यहां पे खास जानकारी देना चाहूंगा, जैसे आप यहां पे न्यू रजिस्ट्रेशन पे क्लिक करते हो अपनी sso id के अंदर इस योजना के तहत, तो फिलहाल ये जो पोर्टल है वो सही तरीके से काम नहीं कर रहा है। तो ऐसे में आपको इसके लिए दो चार दिन का और वेट करना चाहिए, क्योंकि अभी तक भी इस पोर्टल में है पुरानी योजना का नाम ही आपको दिखाई दे रहा। हालांकि sso id में मुख्यमंत्री आयुष्मान आरोग्य योजना का नाम तो आ गया, लेकिन जब अपन पोर्टल के अंदर घुसते हैं तो यहां अब भी आपको चिरंजीवी योजना का नाम है वो दिखाई दे रहा है। तो इसका मतलब यही है कि फिलहाल पोर्टल है वो अपडेट किया जा रहा है। यदि आप भी इस योजना का लाभ उठाना चाहते हैं तो आप पांच दस दिन का है वेट कर लीजिएगा। जैसे ही इसके बारे में कोई अपडेट आएगा तो आने वाली वीडियो के अंदर मैं आपको इसकी जरूर जानकारी दूंगा, रजिस्ट्रेशन की प्रोसेस है वो भी मैं आपको बताऊंगा, ठीक है। ये वीडियो बनाने का मेरा उद्देश्य था कि यहाँ पे देखिए बहुत सारी जो आम जनता है वो कहीं ना कहीं कंफ्यूज थी कि चिरंजीवी योजना बंद हो गई, तो ये डाउट क्लियर करने के लिए ये वीडियो मैं आपके लिए वो लेकर आया हूं। अब जैसे पोर्टल पे नया नाम आया है तो धीरे धीरे इस योजना का लाभ भी आपको मिलेगा। आशा रखता हूं कि अब आप पूरी तरह से समझ गए होंगे। अगर वीडियो जानकारी आपको अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कीजिएगा और अपने दोस्तों के साथ वो जरूर शेयर कीजिएगा। अगर इस योजना को लेकर यदि आपके कोई सवाल है तो आप कमेंट कर सकते हैं, क्योंकि मेरे देखने में ऐसा आता है कि कुछ यहां कांग्रेस के प्रशंसक हैं, कुछ यहां बीजेपी के प्रशंसक हैं। तो कांग्रेस वाले तो ये कहेंगे हाँ ये बंदी कर दी, बीजेपी सरकार है ही ऐसी, और बीजेपी के समर्थक हैं वो ये कहेंगे यार उसने घोटाले किए, बहुत बड़े घोटाले किए इस प्रकार से ना। तो भैया देखिए, मैं तो यहाँ पे आपका एक रिपोर्टर हूं, यूं मान लीजिएगा आपका एक ब्रोकर हूं, मैं इधर की जानकारी आप तक पहुंचाता हूं, आपकी जानकारी उधर वो दे देता हूं। तो ऐसे में मुझे कोई दोष मत दीजिएगा, क्योंकि देखने में ऐसा था कुछ लोग बोलते हैं आप तो बीजेपी के सपोर्टर हो। भैया सपोर्टर किसी का नहीं हो, बीजेपी वाले मेरे फूफा जी नहीं लगते हैं, इस बात को भी आप क्लियर कर लीजिएगा। जो गवर्नमेंट जनता हित में सही काम करेगी भैया मैं तो उसका पक्ष लूंगा, ठीक है ना। और चलते चलते और खास जानकारी आपको देना चाहूंगा, देखिए इस बार 2024 में मोदी सरकार सेंटर में आने वाली है, इसमें कोई कतई नहीं है, कोई राय नहीं है, कोई ताग बाग कुछ जो बोलो ना वो बोल दो आप, बाकी आप कमेंट करके मुझे बता दीजिएगा। मिलते हैं फ्रेंड्स अगली एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।